नमस्कार दोस्तो मैं अंकित एक पर फिर से स्वागित करता हूँ आपके अपने चैनल में तो दोस्तो आज साथ जुलाई 2019 को जैसे कि आपको पता है सीटें 2019 का एक्जाम हुआ है तो उसकी जो है अंसर की का फर्स्ट पार्ट जो है तैयार हो चुका है आप देख सकते हैं तो आप जो टैली का सकते हैं मैं कोशन पड़ूंगा और जो सही अंसर होगा वो आपको बताऊंगा तो फर्स्ट पहला प्रेशन है इन प्याजे के अनुसार बच्चे तो इसमें जो सही अंसर है वो है पहला पहला अंसर जो है वो सही ज्यान को सक्रिये रूप से सरंचित करते हैं जैसे जैसे वे दुनिया में विवार कोशल का प्रियोग करते हैं तथा अन्वेशन करते हैं तो इसका जो पहला अंसर है वो सही है यह कोशन नंबर दूसरा है चालक विकास की दर में व्यक्तिगत भी विद्दाएं होती हैं फिर भी चालक विकास का क्राम डैस से डैस तक तो इसका जो सही अंसर है वो ए ऑप्षिन है शीर्ष गामी अधोगामी कौशन नम्बर 3 है वह अवधी जो व्यस्कता के संक्रमन की प्याहिव करती है उसे क्या कहते है तो इसका जो सही अंसर होगा वो होगा फर्स्ट ऑक्षिन शोरावस्ता Q4 एक बच्चा तरक रस्तुत करता है कि हिंज क्यों दवाई की चोरी नहीं करनी चाहिए वह दवाई जो उसकी पत्नी की जान बचाने के लिए जरूरी है क्योंकि यह दिवा ऐसा करता है तो उसे पकड़ा जाएगा और जेल भेज दिये जाएगा Q5 एक बच्चा ने अतिक समझ की किस अवस्ता के अंतरगात आता है तो इसका जो सही अंसर है वह है Q5 है मौकि किसमवाद जो बच्चे अपने आप से करते हैं उन्हें लेव वियोगोत्स की क्या क्या क्याते है Q6 है Q6 है खेलों ने पहनावे की वस्तुएं घरेलू समागरियां व्यवसायों के एवर रोगों की विशिश्ट लिंक के साथ समबंदित करना क्या प्रदर्शित करता है Q6 का जो सही अंसर है वह है Q7 है एक प्रारंबिक कक्षा कक्ष में एक बच्ची अपने जो अनभवी लाती है अपने साथ जो अनभव लाती है Q8 है एक शिक्षिक को चाहिए की तो इसका जो सही अंसर होगा वह होगा Q9 है निमिन लेकित स्रंचनाओं में ऐसे शिक्षा का दिकार अधिनियम 2009 किसकी वकालत करता है तो इसका जो सही अंसर है वह है चोथा उप्षिन मुख्य धारा शिक्षन Q10 है या विचार धारा है कि सभी बच्चों को एक निमित विद्याले में व्यवस्ता मैसमान शिक्षा प्राप्त करने का अधिकार हो तो इसका जो सही अंसर होगा वह होगा पहला उप्षिन समाविशी शिक्षा Q11 है निमिलिक इतने से कौन सा स्थम्ब कर के बच्चों को स्थम्ब कर मैं उनकी प्रात्मित्ता विशेषताओं की सही मिलान को प्रस्तुत करता है तो इसमें जो मिलान होगा वह होगा इसका जो मैं सही अंसर बताता हूँ आपको तो इसका जो सही अंसर होगा वह होगा साकिन्ड दूसरा ओप्शन जो यह डी ए बी सी सही अंसर है इसका क्वेशन नंबर बारा है बच्चे प्रभावी रूप से सीखते हैं जब तो इसका जो सही अंसर हो है फूर्थ ओप्शन वे विभिन गतविदियों एवन कार्यों में सक्रिय रूप से भाग लेते हैं क्वेशन नंबर तेरा है बच्चे नंबर जो तेरा है वो है बच्चों को कक्षा में प्रेशन इसका जो सही अंसर होगा प्याला होगा पूछने के लिए प्रेश्ट करना चाहिए फर्स्ट ओप्शन जो है प्याला है ये इसका सही अंसर है Q14. नेमलिकत में से कौन सी एक मुख्य प्रिक्रिया नहीं है जिसके द्वारा सार्तक अधी गम घाटित होता है तो इसका जो सही अंसर है वो पहला ही है Q15. जब शिक्षिक को विद्यार्थियों एवं उनकी योग्याताओं के बारे में सकारात्मक विश्वास होता है तब विद्यार्थी तो इसका जो सही अंसर होगा पहला होगा सीखने के लिए उत्सो के वं प्रेलित रहते है Q16. बच्चों की गलतिया डैश तो इसका जो सही अंसर होगा वो होगा तीसरा अधी गम का भाग है तता उनके विचारों में एक अंतद्रिष्टी देती है Q17. मुल्यांकन को डैश तो इसका जो सही अंसर होगा वो होगा दूसरा अप्शन शेक्षन अधी गम प्रेक्रिया का एक भाग होना चाहिए Q18. सरंचनात्मक द्रिष्टी कोण के अनुसार अधी गम डैश है तो इसका जो सही अंसर है वो पहला है एक सक्रिय एवम स्माजिक प्रेक्रिया Q19. जो विद्यार्थी नीची लिख्यों इस्तिति के सिद्धात को दर्शाति है तो इसका जो सही अंसर होगा Q19. बहुत लंबा है इसे मैं पूरा नहीं पढ़ूँगा क्योंकि वीडियो बहुत लंबी हो जाएगी तो इसका जो सही अंसर होगा वो होगा Q20. एक शिक शिक बच्चों को प्रभावी रूप से समस्या का समधान करने में सक्षम बनाने के लिए किस तरह से प्रोच्साइट कर सकती है तो इसका जो सही अंसर होगा चौथा उप्षन होगा बच्चों को समस्या के बारे में सहजानू भूत अनुमान लगाने एवं भाव विकल्पों को देखने के लिए प्रेजित करके Q21. नमबर 21 है बुद्धी के बारे में निमलेकित कतनों में से कौन सा सही है तो इसका जो सही अंसर होगा वो होगा चौथा उप्षन बुद्धी बहु आयामी है जिसमें बुद्धी प्रिक्षनों के द्वारा पूर्ण रूप से परिवेना की जाने वाली कई योग्याताईं शामिल है Q23. निमलेकित में कौन प्रात्मिक समाजिकरन माध्यम है तो इसका जो सही अंसर है ए उप्षन है Q24. बच्चों की सोच गुनात्मक रूप में व्यसकों से भेन होती है Q25. जेंडर तो जेंडर इसका जो सही अंसर होगा पहला होगा एक जैविक निर्धारक है Q26. निमलेकित में से कौन विकास की व्यावतिक आयामों की सही पैचान करता है तो इसका जो सही अंसर है वो फर्स्ट ओप्षन है शारिरिक, संग्यानात्मक, समाजिक और समभवेगात्मक Q27. जो Q27. बच्चों और उनकी अधियम के संदर्भ में निमलेकित कतनों में से कौन सा सही है तो इसका जो सही अंसर है वो पहला ओप्षन है सभी बच्चे सीखने के लिए स्वभावी रूप से प्रेडित होते हैं तता सीखने में सक्षम है Q27. प्रग्तिशील शिक्षा में बच्चों को किस थरह से देखा जाता है तो इसका जो सही अंसर है तीसरा सक्रिय अनुविश्कों के रूप में Q29. लोग वाइगोस्टिक के अनुसार अधिगाम तो इसका जो सही अंसर होगा पहला ओप्षन एक समाजिक कदी भी दिया है Q3. नेमिश्क में से कौन सा पूर्व क्रियात्मक अवस्था काल के बच्चे को विशेश्य करता है तो इसका जो सही अंसर होगा चोथा अप्षन विचारों की अनुत्तु क्रमनियत तो यह थी दोस्तो साइकोलोजी की तीस कोशेणों की अंसर की फर्स्ट पार्ट अब जो सैकंड पार्ट है यह पार्ट भी मैथेमेट्स इसकी बहुत ही जल्द अंसर की में त्यार करके आपके सामने पेश करूँगा अगर आपको वीडियो अच्छी लेगी हो तो लाइक करें चैनल पर नए हो तो सबस्क्राइब करें क्योंकि मैं ले टेस्ट नॉटिफिकेशन कोशेण पेपर अंसर की लाता रहता हूँ अपने चैनल पार दन्यावाद